So hey guys, welcome back to this amazing series जहां पे हम आपको सिखाने वाले हैं stock market from the very basics till the very advance level, जहां पे आप बन सकते हैं स्क्रैच से एक प्रो ट्रेडर। एंड इस सीरीज का हम बहुत इंपॉर्टेंट फेज पे चल रहे हैं जहां पे हम आपको सिखाने वाले हैं chart patterns. सो हमने reversal chart pattern से लास्ट वीडियो में आपको समझाया था कि आप माउंटेन हिल को कैसे ट्रेड कर सकते हो, जिसको लोग डाउ थ्योरी भी कहते हैं, उसके स्टॉप लॉस एंड टारगेट्स कैसे लगा सकते हो, एंड प्रैक्टिकली आपको दिखाया कि उसमें आप अगर ट्रेड करते हैं तो आप किस तरीके से उसमें कंफर्मेशन लेके उसमें ट्रेड कर सकते थे, हम कितने पैसे बना सकते थे। आज हम आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आए हैं जहां पे हम आपको सिखाने वाले हैं डबल टॉप। लोग इसको जनरली डब्ल्यू पैटर्न या एम पैटर्न भी कहते हैं, एंड इसको हम समझने वाले हैं कि ये ट्रेड कैसे करा जाता है, इनके स्पेसिफिकेशंस क्या होते हैं, क्राइटेरिया क्या होता है लगने से पहले, एंड ट्रेंड किस तरफ होना चाहिए, कैसे होना चाहिए। So let's dive into this video जहां पे हम आपको सिखाने वाले हैं सबसे पहले डबल टॉप के बारे में। अब डबल टॉप आपको समझ आ रहा है कि एक ऐसी जगह पे बनेगा जहां पे मार्केट एकदम टॉप आउट हो जाएंगी। क्या मतलब? जहां पे मार्केट इतनी ज्यादा बढ़ चुकी होंगी कि वहां से ऑलमोस्ट एक रिवर्सल आना एक्सपेक्टेड होगा। हो सकता है मार्केट ऐसे चल रही हो एंड यहां पे हमें कोई ऐसा पैटर्न दिखे जो कि almost looks like a mountain hill pattern, but हमें दिख रहा है कि इनकी जो टॉप है वो ऑलमोस्ट इक्वल है या फिर बिल्कुल एग्जैक्टली इक्वल है। क्या देखने को मिल रहा है कि एक higher high, higher high, higher high के बाद एक और हायर हाई दिखा, बट अगेन जो नेक्स्ट हाई था वो इक्वल हाई था, वो हायर हाई नहीं था। एंड जो लोस थे वो higher low, higher low, higher low, and उसके बाद जो अगला लो दिखा वो हायर लो था, but next low was equal low, and उसके अगला लो भी वॉज इक्वल लो। सो यहां से हमें ये समझ आ रहा है कि कुछ तो मार्केट में बदल रहा है जिसकी वजह से हमें एक higher lows and higher highs की सीरीज का एंड देखने को मिल सकता है। अब हमें कैसे देखने को मिलेगा ये? हमें ये तब देखने को मिलेगा जब मार्केट बहुत ज्यादा स्ट्रेच आउट हो चुकी होंगी। सो मार्केट स्ट्रेच्ड आउट या फिर हम कहें ओवर वैल्यूड हो चुकी होगी, एंड हमें दिखेगा कि मार्केट में हर कोई ऐसी बातें कर रहा है या ऐसा दिखने को मिल रहा है कि मार्केट बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है, शायद यहां से गिर जाए। उस शायद को कंफर्म करने के लिए हम chart patterns का सहारा लेंगे। chart patterns को कंफर्म करने के लिए हम वॉल्यूम का सहारा लेंगे, वॉल्यूम को कंफर्म करने के लिए हम इंडिकेटर्स का सहारा लेंगे, इंडिकेटर्स की कंफर्मेशन हम कैंडलस्टिक पैटर्न से लेंगे। सो, इसी ऑर्डर में अगर आप देखेंगे तो आपको बहुत तरीके की कंफर्मेशन के बाद एक बहुत अच्छा ट्रेड मिलने वाला है। आज हम बात करने वाले हैं डबल टॉप के बारे में। सो डबल टॉप कैसे बनेगा? ऐसा कोई पैटर्न बन रहा होगा एंड यहाँ पे मार्केट ऊपर जाने के बाद एक अच्छा हाई लगाएगी, वापस नीचे आएगी, जो पिछला लो था उसके इक्वल ही आ जाएगी, एंड then वापस ऊपर तक जाएगी, जो पिछला हाई था वहीं पे जाएगी या नीचे आ जाएगी। एंड then हमें यहाँ पे दिखेगा एक ब्रेक डाउन होता हुआ। जैसे ही आपको ब्रेक डाउन होते हुए दिखे आपको एकदम से ट्रेड नहीं लेना, आपको रीटेस्ट की वेट करनी है। अगेन पिछले वाले तरीके की तरह जो माउंटेन हिल था ऑलमोस्ट वैसे ही रीटेस्ट की वेट करनी है। यहाँ पे जब मार्केट प्राइस नीचे वापस गिरने लगे तो आप एक नीचे का ट्रेड बना सकते हैं एंड आपका स्टॉप लॉस एंड टारगेट क्या रहेगा? सो ये इसको हम कहते हैं, यस आपने अच्छे से गेस कर लिया होगा अब तक एंड याद भी कर लिया होगा, नेक लाइन।
सो, इसी नेक लाइन के ऊपर हमारा टारगेट एंड स्टॉप लॉस रहने वाला है। कैसे? Let's see. So let's suppose कि ये जो हाई था ये था हंड्रेड का एंड जो हमारा नेक लाइन बन रही थी वो बन रही थी एट्टी पे। तो हमें क्या दिख रहा है कि ये ट्वेंटी पॉइंट्स की मूवमेंट है। अब ये नेक्स्ट नीचे की तरफ कितना जा सकता है, अगेन ट्वेंटी पॉइंट्स वापस नीचे जा सकता है, which is eighty minus twenty यानी सिक्सटी रुपीज। ये हो गया हमारा target one is equal to sixty. अगर हमने यहाँ पे शॉर्ट किया है, क्योंकि ये डबल टॉप का सिनेरियो हम यहाँ पे ऊपर एकदम शॉर्ट करने वाले हैं, तो यहाँ पे हमें दिखेगा फर्स्ट टारगेट सिक्सटी का, then next target will be again twenty points का विच इज फोर्टी. तो टारगेट टू हमारा होने वाला है फोर्टी का एंड हमारा स्टॉप लॉस क्या होने वाला है? सो स्टॉप लॉस होगा अगर यहाँ कोई हमें स्विंग दिख रहा है, सपोज ऐसे है तो इधर ये स्विंग या फिर ये स्विंग, या फिर अगर बहुत कंजर्वेटिव होना चाहते हो तो एकदम डबल टॉप का हाई। ऑल्दो इतना बड़ा स्टॉप लॉस लेने की इसमें जरूरत नहीं है, क्योंकि मार्केट जो आपको रिवॉर्ड करती है तो बहुत अच्छे तरीके से रिवॉर्ड करती है। तो आप यहीं कहीं अपना स्टॉप लॉस नेक लाइन के थोड़ा सा ऊपर, लेट्स सपोज 80 का अगर आपका नेक लाइन है तो लेट्स सी के 88 या 90 के आसपास का आप स्टॉप लॉस ले सकते हो, डिपेंडिंग कि यहाँ पे आपको कोई अगर कैंडलस्टिक पैटर्न दिख रहा है। लेट्स सपोज यहाँ पे अगर आपको कोई इनगल्फिंग पैटर्न दिख रहा है। अब गाइस don't say कि आपको इनगल्फिंग पैटर्न नहीं पता, अगर आपको ये नहीं पता तो वो प्रॉब्लम वाली बात, क्योंकि हमने आपके लिए बहुत ही बढ़िया वीडियोस बनाई हुई है कैंडलस्टिक पैटर्न की, one by one in detail आपको समझाया हुआ है कि इनगल्फिंग पैटर्न क्या होता है, bullish harami bearish harami candle pattern क्या होता है एंड उसको ट्रेड कैसे किया जाता है। सो लेट्स सपोज यहाँ पे आपको कोई इनगल्फिंग पैटर्न दिख रहा है या फिर कोई star, morning star, evening star जैसा पैटर्न दिख रहा है, उसके आसपास आप देख सकते हैं कि कहाँ पे अपना स्टॉप लॉस लगाने वाले हैं। सो लेट्स से कि आपने 90 पे स्टॉप लॉस लगाया एंड टारगेट वन भी आपको मिल गया, तो अगर आप देखें आपको दस रुपए के स्टॉप लॉस के लिए ट्वेंटी रुपीज टारगेट मिल गया, तो हमारा इससे रिस्क इज टू रिवॉर्ड क्या आ रहा है, one is to two. Let's suppose आपको सेकंड टारगेट मिल गया तो आपको क्या स्टॉप लॉस बन जाएगा, दस रुपए अगेन एंड फोर्टी रुपीज का टारगेट। इसमें आपका रिस्क रिवॉर्ड क्या हो जाएगा, one is to four, which is very very good. आपको ये समझ आ रहा है कि आप अपने दस रुपए के रिस्क के लिए चार रुपए पैसे कमाने बैठे हो। इस तरीके से आप इसको ट्रेड कर सकते हो। अगर हम इसको इन्वर्स तरीके से देखें तो हो सकता है प्राइस नीचे गिरता हुआ आ रहा हो, यहाँ पे एक बॉटम बनाए, अगेन एक बॉटम बनाए, नेकलाइन का ब्रेकआउट दे, रीटेस्ट करे एंड वापस ऊपर चले जाए। यहाँ पे हम लॉन्ग की एंट्री बनाएंगे एंड टारगेट कैसे रहेगा, अगेन वही, सपोज ये एटी है, नेकलाइन आपकी हंड्रेड है, नेकलाइन का ब्रेकआउट किया तो पहला टारगेट क्या हो सकता है, hundred minus eighty which is twenty rupees, तो वन ट्वेंटी का हो गया टारगेट वन, टारगेट टू हो गया हमारा वन फोर्टी एंड जब ये आपका बन गया स्टॉप लॉस तो आप यहाँ कहीं स्टॉप लॉस बना सकते हैं या फिर यहाँ कहीं, जैसे भी आपका, जैसे सपोज ये स्विंग बन के ऊपर जा रहा है, क्योंकि मार्केट कभी भी एक डायरेक्शन में ऊपर नहीं जाती, तो अगर नीचे आएगी डबल बॉटम बनाने तो ऐसे कुछ बना के आएगी एंड ऐसे ही कुछ बनाते हुए जाएगी। तो यहाँ पे इस स्विंग का लो या इस स्विंग का लो, यहाँ कहीं आप अपना स्टॉप लॉस रख सकते हो, डिपेंडिंग कि वहां पे आपको क्या पैटर्न दिख रहा है। सो लेट्स सपोज हंड्रेड है, आप नाइनटी का रख सकते हो stop loss, and that is how you can trade double bottom. Now let's go on to the charts, जहां मैं आपको दिखाने वाले हैं कि प्रैक्टिकली इसको कैसे आप यूज कर सकते हो।
तो गाइस डबल बॉटम का
एग्जाम्पल दिखाने के लिए हम आपको लेके आए हैं टाटा कंसल्टेंसी के chart पे, टीसीएस के chart पे ऑन अ डेली बेसिस, जहां पे हम आपको दिखाने वाले हैं बहुत ही रिसेंटली 26 अक्टूबर को डबल बॉटम बना एंड कितने बढ़िया से उसने ऊपर की तरफ हमें ब्रेकआउट दिया। सो लेट्स सी, इस डे की हम बात कर रहे हैं। एक बार आपके लिए लाइन रिमूव करता हूँ। यहाँ पे अगर आपको मैं दिखाऊं तो आपको दिखेगा कि नाइन्थ अक्टूबर से लेके ट्वेंटी सिक्स सेवेंथ अक्टूबर तक स्टॉक डाउन ट्रेंड था। क्या मतलब पूरे मंथ स्टॉक डाउन रहा एंड इससे हमें समझ आ रहा है कि एक short term trend down trend बना हुआ है। यहाँ पे हमने देखा जब स्टॉक गिर रहा था तो यहाँ कहीं ऐसे स्टॉक गिरा, यहाँ पे वापस बढ़ा, ये वापस गिरने लगा। सो लेट्स शो यू, ये वापस गिरा एंड यहाँ से इसने ब्रेकआउट दिया एंड आपको दिख रहा होगा कि ये थोड़ा सा मतलब वेग सा chart है, बट परफेक्ट आपको टेक्स्ट बुक एग्जांपल कहीं नहीं दिखने वाला। आपको थोड़ा सा स्टडी करना पड़ेगा, ज़्यादा से ज़्यादा chart देखना पड़ेगा ना, आपको समझ आने लग जाएगा धीरे धीरे कि ये कैसे काम करता है। So let me show you कि इसका बॉटम क्या बना एंड इसकी नेकलाइन क्या बनी। सो ये इसकी नेकलाइन बनी ऑलमोस्ट, ये इसका बॉटम बना एंड इस रेंज को जैसे इसने ब्रेकआउट किया इस कैंडल के सा-, साथ, तो आप देखेंगे ऑल्दो लास्ट कैंडल की भी वॉल्यूम बहुत ज़्यादा थी, बट थोड़ा कंजर्वेटिव होकर चलते हैं, सिर्फ अगली कैंडल को देखें तो वॉल्यूम बहुत ही शानदार थी, कैंडल कितनी ज़्यादा ग्रीन थी एंड ढाई परसेंट मार्केट ऊपर रही उस दिन। तो हमें समझ आ रहा है कि ये बहुत ही बढ़िया कंफर्मेशन के साथ हमें ट्रेड मिला। यहाँ कहीं भी अगर हम ट्रेड लेते हैं एंड यहाँ से अगर हम अपसाइड देखें, so let us show you, आज भी स्टॉक उसके ऊपर ही चल रहा है। सो अगर यहाँ से देखें, हमने लॉन्ग का ट्रेड इनिशिएट किया होता तो अराउंड 19% हमें ऑलरेडी मिल चुका होता, which is only in 3 months. सिर्फ 3 महीने में आपको 18-19% का टारगेट मिल गया एंड अभी भी आप इसको होल्ड कर सकते हैं ये स्टॉप लॉस के साथ। So around this stop loss 4022 के आसपास आप इस, अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करके इसको अभी भी होल्ड कर सकते हैं। एंड देखिए कितनी शानदार तरीके से ये काम करा। अगर यहाँ से हम इसका डाउन साइड देखें तो एकदम नीचे तक भी ले लें तो 5% से भी कम है। ऑल्दो इतना लंबा स्टॉप लॉस हम लेंगे नहीं। अगर हमने यहाँ कहीं बाय किया तो हम इसी कैंडल के नीचे यहाँ कहीं सो अराउंड 3.5% के आसपास अपना स्टॉप लॉस रखेंगे। एंड यहाँ से अगर हम लॉन्ग शॉर्ट पोजीशन देखें तो आपको दिखेगा कि कितने बढ़िया तरीके से हम रिस्क रिवॉर्ड पे बैठे हुए हैं। One is to four point five का हमें रिस्क रिवॉर्ड मिल रहा है एंड क्योंकि हम ऑलरेडी प्रॉफिट में आ चुके हैं 18%, तो अपना स्टॉप लॉस अब हम एंट्री प्राइस के ऊपर रखेंगे या फिर हम इस स्विंग लो पे रखेंगे। सो, इस स्विंग लो का हमारा मिनिमम स्टॉप लॉस होना चाहिए। अगर आपको थोड़ा सा और ज़्यादा कंजर्वेटिव होना तो आप यहाँ कहीं स्टॉप लॉस रख सकते हैं 4022 के आसपास। So this can be also a good level. So इस तरीके से अपने स्टॉप लॉसेस को ट्रेल कर सकते हैं, so that you make sure कि आप जब भी ऐसे कोई, अ, प्रॉफिट में आ जाए तो आप मनी मार्केट को देके ना जाए, प्रॉफिट अपने घर लेके जाए। सो गाइस, डबल टॉप का एग्जांपल दिखाने के लिए हम आपको लेके आ चुके हैं टाटा पावर के chart पे। टाटा पावर के डेली chart पे हम आपको दिखाने वाले हैं 17 जैन 2020 का एग्जांपल, जहां पे हमें देखा अर्निंग्स के आसपास जस्ट मार्केट एक हाई पे चल रही थी एंड यहाँ पे अगर हम देखें सो अराउंड ट्वेल्थ दिसंबर से, मतलब ऑलमोस्ट दो महीने से मार्केट ऊपर की तरफ जा रही थी। डबल टॉप क्या जैसी फॉर्मेशन, वो कैसे, let me show you very clearly. यहाँ से स्टॉक ऊपर जा रहा था, सो यहाँ से स्टॉक ऊपर गया, ये नीचे आया, देन ये वापस ऊपर गया, नीचे आया। सो या, ये हमारी नेकलाइन बन गई एंड ये हमारा डबल टॉप बन गया। जहाँ से हमें समझ आया कि मार्केट अगर यहाँ पे हमें break down they with good volumes तो हमें समझ आ सकता है कि यहाँ से मार्केट गिर सकती है। लेट मी शो यू कि एग्जैक्टली इसका हाई एंड लो क्या बना एंड कैसे बना। सो, यहाँ पे हम देखें इसका अगर हाई मार्क करें तो ये बनता है अराउंड दिस लेवल एंड ये बनता है इसकी नेकलाइन। सो ये हमारा एक डबल टॉप फॉर्मेशन बन गई एंड ये हमारी नेकलाइन बन गई। इसी नेकलाइन का ब्रेकआउट हमें देखा थर्टी फर्स्ट जैन ट्वेंटी ट्वेंटी को विद गुड वॉल्यूम्स। एक बार मैं आपके लिए वॉल्यूम जूम आउट करता हूँ। सो यहाँ पे आपको देखिए गुड वॉल्यूम, बहुत ही बढ़िया वॉल्यूम्स से हमें ब्रेकडाउन दिखा एंड यहाँ पे ब्रेकडाउन पे अगर हम ट्रेड करते एंड यहाँ से अगर हम शॉर्ट पोजीशन लेते तो हमें दिखा बहुत ही बढ़िया पच्चीस तीस परसेंट की गिरावट दिखी with a stop loss of just five six percent. तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया तरीके से आपको मार्केट गिरती हुई दिख सकती है। मतलब आप लगा लो वन इस टू सिक्स आपको गिर, गिरता हुआ दिख गया स्टॉक ऑलमोस्ट दो महीने में, एक डेढ़ महीने में। ऑल्दो ये बहुत बड़ी नहीं होगा क्योंकि ये एक वन ऑफ इवेंट भी था, कोरोना उसके आसपास हुआ, बट जब भी आपको मार्केट गिरती हुई दिखेगी तो आपको ये दिखेगा कि मार्केट जनरली जब गिर रही है तो बहुत तेज़ी से गिरती है। सो जैसे ये गिरी इतनी स्पीड से गिरती है, बट जब बढ़ती है तो धीरे धीरे बढ़ती है। दैट इज वाई टॉप से रिवर्सल जो हमें पैटर्न्स देखने को मिलते हैं उनका रिस्क रिवॉर्ड हमेशा one is to three, one is to four होना चाहिए ताकि आप उसमें बहुत अच्छे तरीके से पैसे कमा लो। Now towards the outer of this video.
Hope आपको double top and double bottom देख के ये तो समझ आ गया होगा कि आप कितने अच्छे तरीके से इसमें प्रैक्टिकली पैसे कमा सकते हो एंड इसमें स्टॉप लॉस टारगेट क्या रख सकते हो, कंफर्मेशन कैसे ले सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी so like and share friends. Till the time you let us know कि आपको कौन से नेक्स्ट पैटर्न्स पे वीडियो चाहिए एंड किस तरीके से हम आपको वीडियोस बना के दें। So subscribe to this channel ताकि हम आपको अप्रिसिएशन मिले and press the bell icon so you don't miss any update on this channel. Thank you.